Mono Rail 2005 में Mono Rail बनने की शुरुवात हुए थी और 9 साल बार 2014 में पहली Mono Rail चली थी Mono Rail बनने का कारण ये है कि अभी जिन जगवाँ पे Mono Rail चलती है पहले उन जगवाँ पे जाने के लिए बसे से ट्रैवल करना पड़ता था जो कि बहुत ही टाइम कंजूमिंग और ट्राफिक के वज़े से बहुत ही तकलीफ होती थी और इसी वज़े से मोनोरेल की शुरुवात हुए थी तो दोस्तों मेरा नाम तेजे समालप और मैं आप सब का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल मैंटरिंग व्लॉक्स में तो अब आप देख सकते हो सामने मोनोरेल चेम्बूर स्टेशन है तो आज हम लोग मोनोरेल से ट्रैवल करने वाले तो चलते आगे मोनोरेल चेम्बूर से अब तक मैंने मोनोरेल में ट्रैवल नहीं किया है तो हम लोग ट्रैवल करके देखने हाले कि सच मैं मोनोरिल लिजा फेल्प्रोज्यक्ट along क्योंकि जब तक हम पानी में उत्रेंगे हमको उसकी गहराही का पताने चलेगा तो लेस् वाफ्राइबूर इन लोगे ने अभी तब मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उन्हों लेग प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए बहुत ही कम टाइम लगता है यार कर दो सब्सक्राइब कर दो और यहां पर अप टिकेट प्राइजर बेख सकते हैं आपके डेस्टिनेशन इसाप से है तो दोस्तों टिकेट अभी निकाल चुक है हम लोग 40 रूपीस टिकिट है लास्टोप की रिटर्न टिके नहीं मिलरे है तो वापस आने के लिए वहाँ से हम लो चुकिए और प्लाटफॉर्म पे ठीक ठाक भीड है और ट्रेन के अंदर भी आप देख सकते हो कि लोग है तो अभी देखिए दुपैर का वक्त है उसके बावजुद भी अच्छी कासी भीड है बहुत जादा नहीं कह सकते लेकिन भीड है तो अल्मोस्ट 40 मिनिट्स की जर्नी होने वाली है तो पहले बैट लेते है एक जगा पे और शेंबूर से ट्रेन निकल चुकिए है टाइम पे निकली है और टोटल 17 स्टेशन्स है और लास्ट आप है संत गाडगे महाराथ चौप तो लगबग 40 से 45 मिनिट्स की जर्नी होने वाली है टोटल और यही पर उपर आप कैमेरा भी देख सकते हैं और डिजिटल मीडर भी है स्टेशन्स बताने के लिए और यह स्पीकर्स भी है तो अनॉंस्मेंट भी होती है स्टेशन्स आने के बाद और यहाँ पर आप देख सकते हो कि नीचे सोशल डिस्टेंसिंग के लिए यहाँ पर मार्क किये गए और ट्रेन में गाड़ भी होता है हमेशा मेट्रोस और मोनोरेल में ट्रावल करने का और एक एडवांटेश यह है कि उपर से जो टॉप का व्यूँ है ना वो मिलता है और विज्वली एक ट्रीट है यह ट्रावल करते टाइग भारत पेट्रोलियम स्टेशन पे आ चुके है और हर स्टेशन के बीच में लगबग 2-4 मिनिट का इडिस्टन्स है तो अभी मैसुरु कॉलिनी स्टेशन आने वाला है तो 2-4 मिनिट का डिस्टन्स है तो उसमें जादा प्रॉब्लम नहीं है तो बहुत ही क्विकली स्टेश अगर आप देख सकते हो तो और एक मोनो रेल आपको दिखेगी और अभी हम लोग ट्रेन के सबसे आगे के हिस्से में आ चुके है और यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसा लग रहा है कि कोई पाइलिट अपने कॉक्पिट में बैट के पेल उड़ा रहा है कि यहां के functions वैसे ही लग रहा है और एक train में एक ही driver होता है और उसके support में train में guard भी होता है तो लोग जो कह रहा है कि Monorail इसा फटेलियर वह इस वजह से कह रहा है कि Monorail जिन जिन stations पे जाती है उन स्टेशन से सबमोर्न स्टेशन यानि कि जो लोकल स्टेशन है वो नियरबाई नहीं है कुछ स्टेशन में है जैसे कि दादर, वडाला, चेंबूर वैसे स्टेशन में आप नियरबाई जा सकते हैं और देखिए अभी यहाँ पे लोग खड़े भी हैं तो भीड तो है ट्रेशन में और अगर मैं कोचेस की बात करूँ तो टोटल चार कोचेस हैं और एक टाइम पे लगभग साड़े 500 से 600 लोग एक साथ ट्रैवल कर सकते हैं इस मोनो रेल में तो अभी मिंट कॉल इन स्टेशन आ चुका है और देखिए ट्रेन पूरी तरह खाली हो चुकी है तो कुछी दर में लास्ट आप पे भी पहुच जाएंगे हम लोग ट्रेन के टाइम की बाद करो तो सबसे पहली ट्रेन 6.45 को चलती है और सबसे लास्ट ट्रेन 9.45 से चलती है और हर ट्रेन के बीच में आपको 20 से 25 मिनिट का गैब दिखे है और यहां की सिटिंग जो है वो नॉर्मल मेट्रो की तरह बिल्कुल भी नहीं है तो स्टैंडिंग को प्रेफरेंस दिया गया है क्योंकि जादा से जादा लोग फिल ट्रावल कर सकते एक टाइम को और यहां पे सब स्टेशन के आप डीटेल्स देख सकते हो और यह चारों चीज आप नहीं कर सकते हो ट्रावलिक करते टाइम यहां की हाई तो हो डिसेंट लग रही है और फायर एक्स्टिशन भी देख सकते हो आप यह आपे तो अभी लास्ट आप आ जाएगा कुछी देर में और अगर एसी के कूलिंग की बात करूँ तो सच कहा रहा हूं मानना पड़ेगा की कि एसी की कूलिंग बहुत ही अच्छी है जो कि वन आफ दा एडवांटेज है सच में ट्रावल करते टाइम और खास करके गर्मी में यहां पे रिखे अभी लास्ट आप आ चुक है हम लोग तो लास्ट आप से फिर हम वापस रिटन जन्नी का ने माल है चेंबूर के लिए तो अभी रिटन जन्नी की भी शुरुआत हो चुकिया और ड्रेन आप देख सतनी भी ट्रेन यहां पे भी भरी हुई है तो आधे टाइम भी रश मिली थे और जाधे टाइम भी पॉब्लिक है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक स्टॉप पे उतर रहे हैं, हर स्टॉप पे लोग उतर रहे हैं और चड़ रहे हैं So, it's kind of लोग जा रहे हैं, ट्रावल कर रहे हैं ट्रेम में जो की नॉर्मल हर मेट्रो में हमने देखा है और कूलिंग के लिए अगर किसी को प्रूफ चाहिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो, इससे बड़ा सबूत क्या हो सकता है अच्छी खासी कूलिंग है यहाँ पे तो अल्मोस देड़ घंटे से भी जादा ट्रैवल करने के बाद मोनोरेल में फाइनली वो आपस चेंबू स्टेशन आ चुके है और यहाँ पे भी देखिए बहुत सारी पब्लिक है जो उतरने वाली है मेरे साथ तो चेंबू स्टेशन आ चुके है अम लोग तो बाइबाइ मोनोरेल तो यहाँ से भार निकलता है और यहाँ देखिए यह पब्लिक देखिए कोई भी नहीं बोल सकता कि मोनोरेल इस फिल्ड प्रोजेक्ट तो दोस्तों फाइनली मोनोरेल से ट्रैवल करके अभी भार आ चुके हम लोग अगर कि मोनोरेल हिट है या फ्लॉप यह डिबेट तो चलता ही रहेगा लेकिन मैंने जो एक्स्पिरेंस किया है वो है कि लोग जो है वो ट्रैवल कर रहे है और अपने प्राइवरिटि के इस सांब से ट्रैवलहिए क्योंकि अगर किसी को ऑगर डॉंगळी से दाधर जा रहे तो वो लोग ट्रैव्ड कर रहे हflower है लोग ट्रैवलहिए और इंडिया को जो भॉपुलेशन है वे हर साल बढ़ता जा रहे है तो अगर population बढ़ेगा तो travelers भी बढ़ेंगे और अगर travelers बढ़ेंगे तो travelers के पास travel करने के लिए options भी तो ज़्यादा हमें चाहिए कि नहीं और monorail का experience था वो good experience cheap है comfortable है आपको traffic के जंजट से आजाद करता है ये monorail और government ने monorail हमारे facility के लिए बनाया है और monorail बन तो नहीं होगी लेकिन आने वाले कुछ साल में हम और monorails देख सकते हैं तो आज के वीडियो का conclusion ये है कि monorail is not a hit project और not a fail project ये बस लोगों के facility के लिए बनाया गया है और आप लोग ऐसा समझो कि government ने आपको एक extra additional option दिया है ट्रावल करने के लिए तो उसका जाधर से जाधर हम फाइदा उटाना चाहिए तो आज का फिलाल वीडियो यही पर ख़तम करता हूँ और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज like, share और subscribe ज़रूर दिजे तो मिलते हैं आपको अच्छ वीडियो अच्छ वीडियो करता है ने के लिए जगा हुआ है लागा है तो प्लीजा ने के लिए टावड़े हैं तो मिलते हैं ज़रूर दिस वीडियों है